नमस्कार राजन सिंग मुकट है हमारा नाम और आज किस वीडियो में हम बात त्रिशाकर मधु के बारे में करने वाले हैं देखिए सूसल मीडिया पे जो इनका वीडियो वाइरल हो रहा था उनके पीछे वाइरल के पीछे हाथ इन ही महाशायका था खेर ये बाते हम किस विहाब पे कह रहे हैं वो हम आपको आने वाले कुछ मिंटों में बता देंगे लेकिन उससे पहले में आपसे एक छोटा सनिवेदन करना चाहते हैं किस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर कीजेगा ताकि आपको कोई मुर्ख इतना आसानी से ना बना सके दोस्तों सोसल मीडिया पे जब तिर्शाकर मधु का वीडियो फाइरल हुआ और दिन टीन बीट गए तो तिर्शाकर मधु ने किसी भी तरीके से कोई भी रिप्लाई नहीं किया उसके बाद कुछ इस परकार का पोस्ट डालती है जिसमें पहले पोस्ट यही पता चल जाता है कि वो सहनबुती पाना चाहती है जिसमें वो मरने की बात करती है दूसरा पोस्ट आता है कि बिहार की हर एक हिरोईन जो है वो होटल जाती है, फिल्मों के लिए, गानों के लिए, अच्छे काम के लिए किसी-किसी डाइरेक्टर, किसी-किसी सूपरिस्टार के साथ ताकि अच्छा काम मिले और इस तरीके से ही ये लोग आगे बढ़ते हैं लेकिन आपने इन सारे चीज में एक बाट नोटिस किया आपको अभी तक इस बंदे का नाम नहीं पता होगा जो उनके साथ उस वीडियो में मौझूद था आप उस वीडियो को पूरा देखे हैं कुछ लोग 22 मिनट का वीडियो देखे हैं कुछ लोग 17 मिनट का वीडियो देखे हैं और कुछ लोग के हाथ 2-2 मिनट वाला 3-4 वीडियो लगा होगा सब लोग देख रहे हैं उस वीडियो में तिरशाकर मधू को और उसके साथ एक बंदा मौजूद है उसका ना तो फेश ढखा हुआ है और ना हे किसी भी तरिका statistics लेकिन उसका नाम कोई रिवील ही नहीं कर रहा है क्यों करेगा रिवील क्योंकि अगर वो बंदा नहीं चाहता है कि हम रिवील नहीं होना चाहते हैं अब वो वीडियो दो आदमी के पास था उस boyfriend के पास और त्रिशाकर मधु के पास त्रिशाकर मधु के मंजूरी से वो वीडियो बनाई जा रही थी इसमें तो कहीं कोई दाग नहीं है अब वो जब वीडियो वाइरल होता है तो जब अगर उसका boyfriend उसके साथ धोखा करके वीडियो वाइरल हो दूसरा भोजपूरी फिल्म इंडस्ट्री में इनके तरफ जितने भी हीरोईन है जिनका दूहजार चारहजार दसटार फॉलोवर है और पांच और शाथ गाने में काम की है उन लोगों का जो स्टेंडर है वो बहुत ज्यादा नीचे है मतलब आप दे अच्छी हीरोईन है बड़ी हीरोईन है फिर भी उनको अपना भालन पोशन करने के लिए इस तरीके काम को करना पड़ता है यह कुछ ऐसे वीडियो जो की मस्तराम फिल्म का है वह सीरीज का है उसमें आप देख सकते हैं कि इस तरीके से रानी चटर जी काम कर रही है मतलब पॉर्ण 100% पॉर्ण ही है लेकिन फिर भी रानी चटर जी फिल्म में काम कर रहे थी तो उनको कुछ नहीं हुआ अब देखिए त्रिशाकर मधू का ही सिर्फिस में फायदा होगा आप लोग 2-4-5-10 गाली ही देदें को तो उससे क्या हो जाएगा वो लोग को गाली से कोई फरक पड़ता नहीं है हम इसलिए आपको बता रहे है क्योंकि कोई भी पर्सेंट ऐसे लोग है जो त्रिशागर मधू को उस पहले नहीं जानते होंगे one of the best example मैं हूँ मैं भी नहीं जानता था कौन थी त्रिशाकर मधु बाद में पता चला कि पवन से यह फालना चिलना के साथ काम की है तो एक तो आप और हम उनको जान गए हैं दूसरा social media पूनका तेजी से follower बढ़ा Instagram पे follower बढ़ा और हर वो न्यूज आर्टिकल में उनको आने का मौका मिला जो कि अगर जीवन भर वो मिहनत करती तो शायद ही उनका इतना नाम हो पाता होगा आप क्या आगे वो हम बताते हैं कुछ दिन के बाद सब लोग सारी बाते भूल जाएंगे और फिर आएगा त्रिसाकर मधु का एक बड़े सूपरिस्टार के साथ गाना जो कि आप देखी सकते हैं पवन सिंग हमारे बहुत बड़े सपोर्टर हैं ये फंगा चिलना जो भी हो तो ये जितना भी सबूत जितने भी बाते इसारा कर रही है वो इससे साथ पता चलता है कि शाकर मधु ने खुद से अपना वीडियो वारल कर रहा था क्यार आपकी क्या है राय नीचे कमेंट में बताईए आपको क्या लगता है वो भी नीचे कमेंट में बताईएगा हम आपसे अगली वीडियो मिलते हैं तब तक लिए दीजी इजाजत नमस्कार